अगर आपको सरकारी नौकरी चाहिए, वो भी बिना किसी एग्जाम के, बिना किसी फीस के, तो आप बिल्कुल आपने ठीक चैनल को सब्सक्राइब किया है और ठीक वीडियो को क्लिक किया है। तो चलिए चलते हैं इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी पर। और सरकारी परमानेंट भर्ती है, आपको ये वीडियो बिल्कुल पूरा देखना चाहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए। सब्सक्राइब करने से आपके पास जितनी भी भर्तियां हैं ना और जितनी भी सरकारी योजना, उनके मैसेज और अपडेट प्रॉपर तरीके से आपके पास आते रहेंगे। नमस्कार, मैं गौरव शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel advise and education पे। तो चलते हैं संपूर्ण जानकारी की तरफ। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ये जो आपका पद है वो है आपका ग्रुप डी का, और इस पद का नाम है आपका चपरासी। अब बात करते हैं इस भर्ती में चपरासी की अप्लाई की। तो भैया अप्लाई स्टार्ट है आपकी, और इस भर्ती की जो आपकी लास्ट डेट है ना, वो मैं आपको बता दूं, वो है आपकी चार ग्यारह दो हजार चौबीस। इसके बाद चार ग्यारह दो हजार चौबीस के बाद ये भर्ती ऑल इंडिया भर्ती है, मेल और फीमेल सबके लिए। बात करते हैं क्लास की। क्लास आपको सिर्फ एट्थ पास होना चाहिए। अगर आपके पास टेंथ है तब भी आप इस भर्ती का फॉर्म फिल कर सकते हो। ये भर्ती चपरासी की है, तो आप फॉर्म भरते वक्त ड्रामा ना करें, बीए बीए बीएससी एमएससी ना लिखें, हवाबाजी ना करें। कुल मिला के बात यह है, अगर एट्थ है तो एट्थ, टेंथ है तो टेंथ, बारहवीं की भी नहीं लगानी है आपको, सिर्फ ये ही दो लगानी है अगर आप दिल से इस वीडियो को देख रहे हो तो। इसके बाद अब बात करते हैं तीसरी, जो मैंने आपको शुरुआत में बताई थी, नो फीस नो एग्जाम, कोई भी एग्जाम नहीं है इसमें किसी भी प्रकार का। अब बात करते हैं इस भर्ती के लिए आपकी एज की, अठारह से बयालीस साल है, एससी एसटी के लिए पांच साल और ओबीसी के लिए तीन साल। जो आपकी इस भर्ती के लिए एज की काउंटिंग होगी वो होगी भैया आपकी एक दस दो हजार चौबीस से। अब बात करते हैं आपकी सैलरी की, जो आपको इन हैंड मिलेगी। चपरासी के लिए देख लीजिए, चपरासी के लिए मिलेगी आपको छब्बीस हजार प्लस रहना खाना पीना सब कुछ आपको वहीं मिलेगा। मोटे शब्दों में अगर कहूं तो मलाई वाली नौकरी है ये, तो आपको बची जाएंगे। बस आप समझ जाइए मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं। इस भर्ती के लिए आपके पास फॉर्म होना चाहिए और उस फॉर्म को मैं दूंगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और उस फॉर्म की कीमत है आपकी पच्चीस रुपये।
जो आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगा। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको वो फ्री में कैसे मिलेगा, तभी तो मैं आपसे कहता हूं कि अंत तक देखिए। इसके बाद जब आप इस भर्ती के लिए अप्लाई करोगे तो आपके पास डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से होने चाहिए, उनको ध्यान से देख लीजिए। अगर आपके पास एट्थ की मार्कशीट है तो वो, और उसमें डेट ऑफ बर्थ है तो वो, नहीं तो आप टेंथ की भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फोटोकॉपी दूसरे नंबर पे आपके पास होना चाहिए किसी भी कीमत पर आधार कार्ड की फोटोकॉपी। तीसरे नंबर पे होना चाहिए आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट। फोर्थ नंबर पे आपके पास होना चाहिए डोमिसाइल, जो सबसे ज्यादा जरूरी है। इसके बिना आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद और सबसे ज्यादा जरूरी पैन कार्ड, ये भी मांगा गया है इस बार। तो ये चीजें आपको हर कीमत पे चाहिए और इनकी चलेगी आपकी फोटोकॉपी, और वो भी self attested, latest passport size photo. इस भर्ती में जो आपके पद है ना, वो हैं टोटल तेरह, तेरह पद हैं चपरासी के लिए। और आपको इन पदों के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है, बस ये सोचना है कि मुझे इस भर्ती में अपने बारे में बताना है, चपरासी के काम क्या होते हैं ये बताना है, और सरकारी नौकरी ले लेनी है, बिना पूछे अंदर नहीं जाना है। तो मैंने चपरासी भर्ती के लिए दो ऑलरेडी वीडियो डाले हुए हैं, उनको आप अच्छे से देख लीजिएगा, बिल्कुल पूरा स्टेप बाय स्टेप। और मैंने ड्रेसिंग सेंस के भी वीडियो डाले हुए हैं, उनको भी आप देख जाना कि आपको कैसी ड्रेस पहन के जानी है, लड़कों को भी और लड़कियों को भी। किसी का कोई डाउट रहेगा तो कमेंट कर देना, मैं कमेंट का जवाब देता हूं। मैं यूट्यूबर हूं, लेकिन आपसे दिल से जुड़ने वाला, दूसरे यूट्यूब टीचर की तरह नहीं जो आपके किसी भी मैसेज का रिप्लाई नहीं करते। इसके बाद अब आपको ये फॉर्म भेजना कहाँ है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, वो मैं एड्रेस आपको लिखवा देता हूं, जिससे आप आराम से उस एड्रेस पर अपना फॉर्म सेंड कर सको। तो भैया आपका एड्रेस है, ये देख लीजिए आप। जिस हिसाब से मैं आपके इस एड्रेस को लिख रहा हूं उसी हिसाब से आपको लिफाफे पर आपका एड्रेस लिखना है। ये देख लीजिए आप, to the district and sessions जज रेवाड़ी। आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि ये जो भर्ती है आपकी चपरासी की, वो है आपकी कोर्ट की। ये आपका पिन कोड है बारह चौंतीस जीरो एक एच आर।
अब आपको लिफाफे के ऊपर ये एड्रेस तो लिखना ही है, इससे ऊपर एप्लीकेशन फोर, जैसे मैं लिख रहा हूं द पोस्ट ऑफ, यहां पे लिखना है आपको PEON यानी कि चपरासी, ये आपको लिफाफे पर लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा, जिस हिसाब से मैं बता रहा हूं उसी हिसाब से। एड्रेस अगर आप गड़बड़ करते हो तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। फोन नंबर जो भी आपका रहेगा वो आपको यहाँ लिखना है। इसके बाद अब मैं आपको बता देता हूं आपको इंटरव्यू के लिए किस किस डेट को जाना है, वो एक बार आप देख लीजिए। ए से लेकर सी तक जाना है आपको 25 को, डी से लेकर जे तक जाना है आपको 26 को, और के से लेकर एम तक जाना है आपको 27 को, और एन से लेकर क्यू तक जाना है आपको 28 को, यानी कि 28 नवंबर। इसके बाद R U V W X Y Z ये जाना है आपको 29 को, और एस और टी को जाना है आपको 30 नवंबर को। इस भर्ती का जब भी रिजल्ट आएगा तो नोटिफिकेशन के रूप में आपके पास आ जाएगा, अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो। अब बात करते हैं फिर दोबारा से, ये फॉर्म मिलेगा आपको बिल्कुल फ्री, जो कि अगर आप साइट से खरीदते हो तो तब मिलेगा आपको पच्चीस रुपए का, लेकिन मेरे पास से बिल्कुल फ्री। तो ये मिलेगा कैसे, इसके लिए आपको करना क्या है, एक चैनल सब्सक्राइब करना है, दूसरा इस व्हाट्सएप नंबर को आप लिख लीजिए, सेव कर लीजिए। पहले आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, उसका एड्रेस है आपका at the rate A D V I S C forty four, और इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप वहां से भी क्लिक कर सकते हो। इससे अलग नब्बे पचास चौबीस अठासी उनचास, इस पर आप व्हाट्सएप में हाई कर सकते हो और मैं आपको फिर फॉर्म अवेलेबल करा दूंगा बिना किसी भी चार्ज के। और जब आप फॉर्म भर लो तो मेरे पास आप फॉर्म सेंड कर देना, मैं आपको ये भी बता दूंगा कि आपका जो फॉर्म है वो सही तरीके से भरा है या नहीं भरा है, रिजेक्ट होगा या नहीं होगा। सबसे पहले आप मेरे पास टेलीग्राम पे फॉर्म सेंड करना, क्योंकि मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही रिप्लाई करता हूं, उसके बाद मैं व्हाट्सएप पे रिप्लाई करता हूं। तो प्रीफरेंस टेलीग्राम को दिया जाएगा। तो ये, ये दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, ये आप खुद से सोचिए कि आपको चूज क्या करना है। जितना भी आपका फॉर्म रहेगा वो आपको कैपिटल लेटर में भरना है बिना किसी दिक्कत के। फॉर्म भरना नहीं आता तो आप मेरे वीडियोज की लिस्ट में जाइए, वहां आपको सारा कंटेंट मिलेगा। इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, dressing sense, A to Z चीज। मेरे वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए बने ताकि आप लोगों के घर में सरकारी नौकरी आ जाए।
मैं एक ऐसा यूट्यूबर हूं जो आपसे दिल से जुड़ा हूं और आपके हर कमेंट का खुद से रिप्लाई देता हूं। दूसरे यूट्यूब टीचर की तरह नहीं, वीडियो बनाकर चले जाते हैं, आप लोग देखते हो और आप लोग कमेंट करते हो, आपके किसी भी कमेंट का जवाब नहीं देते हैं वो। तो आप सोचिए, इस वीडियो को आप जरूर व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करेंगे, एक लाइक और जरूर कीजिएगा, मुझे बस आपके एक लाइक की जरूरत है। अपने प्यार और अपनी सपोर्ट को मुझ पर ऐसे ही बनाए रखें और कॉल बिल्कुल भी ना करें। कॉल के लिए नहीं है ये नंबर, सिर्फ व्हाट्सएप मैसेज करना है आपको, निवेदन है मेरा। और जितने भी आप मैसेज करो मेरे पास, उन मैसेज को बाद में आपको कमेंट में करना है। नमस्कार।